BSc part third unit four physical chemistry में हम अंतिम टॉपिक ले रहे हैं, फ्लोरोसेंस या प्रतिदीप्ति तथा स्फुरदीप्ति या फॉस्फोरेसेंस। दोनों ही शॉर्ट नोट के अंदर साढ़े तीन नंबर के प्रश्नों के अंदर पूछे जाते हैं, बहुत ही इम्पोर्टेंट है। और यहाँ पर हमने इस तरीके से इनको प्रदर्शित किया है। इससे पहले जबलोन्स की डायग्राम या चित्रों के अंदर हमने इनको स्टार्टिंग में या उनकी प्रक्रिया को पढ़ा था, लेकिन अगर शॉर्ट नोट के रूप में सवाल पूछा जाता है तो हम निम्न प्रकार से इसको प्रदर्शित करें तो पूरे नंबर मिलने की संभावना रहती है। तो प्रतिदीप्ति पहला पार्ट हम ले रहे हैं शॉर्ट नोट के रूप में, प्रतिदीप्ति या फ्लोरोसेंस। इसकी परिभाषा लिखें सबसे पहले, वह प्रक्रम जिसमें किसी पदार्थ पर आपतित की गई विकिरण परावर्तित होती है, लेकिन प्रकाश स्रोत बंद करने पर तत्काल ही विकिरण परावर्तन रुक जाता है, उसे ही प्रतिदीप्ति या पदार्थ प्रतिदीप्ति कारक कहलाते हैं। जैसे कि रोड लाइट रिफ्लेक्टर जो हैं वह प्रतिदीप्ति द्वारा उस पर जैसे ही लाइट गिरती है यह पुनः उस लाइट को परावर्तित कर देते हैं और प्रतिदीप्ति उत्पन्न करते हैं या चमक उत्पन्न करते हैं। तो ये रोड रिफ्लेक्टर प्रतिदीप्ति कारक कहलाते हैं। इसकी व्याख्या हम पहले भी कर चुके हैं, फिर भी एक बार इस प्रक्रिया को हम जबलोन्स के डायग्राम को सूक्ष्म रूप में प्रदर्शित किया गया है, जिसमें एस जीरो आद्य अवस्था, एस वन उत्तेजन प्रथम एकक अवस्था और एस टू उत्तेजन द्वितीय एकक अवस्था या सेकंड एक्साइटेड सिंगलेट स्टेट को प्रदर्शित करता है। यहाँ पर विकिरण किस रूप में स्थानांतरित हो रही है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर एस जीरो में जो इलेक्ट्रॉन थे, युग्मित अवस्था में जो उपस्थित इलेक्ट्रॉन थे, उनमें से एक इलेक्ट्रॉन विकिरण अवशोषित करके या तो एस वन में या यहाँ से सीधा ही एस टू में स्थानांतरित होता है। और यहाँ पर वापस ध्यान रखना है, चूंकि सिंगलेट स्टेट है तो इलेक्ट्रॉन युग्मित अवस्था से उत्तेजित अवस्था में जाने पर एक इलेक्ट्रॉन का चक्रण परिवर्तित किए बिना, अर्थात युग्मित इलेक्ट्रॉन है तो जैसे ही ऊपर जाएगा इसका चक्रण परिवर्तित नहीं होगा। एक इलेक्ट्रॉन था, इसके साथ में सेकंड युग्मित था, लेकिन सेकंड का जो चक्रण था वो उत्तेजित अवस्था में जाने के बाद भी परिवर्तित नहीं होता है, अर्थात दोनों इलेक्ट्रॉन विपरीत चक्रित अवस्था में होते हैं। तो ऐसी अवस्था को हम उत्तेजित एक सिंगलेट स्टेट या एकक अवस्था कहते हैं। तो यहाँ पर एच न्यू या एच न्यू डैश विकिरण अवशोषित द्वारा जैसे इलेक्ट्रॉन उत्तेजित हुआ, मैं एस टू से अगर बात करूं तो एस टू का उत्तेजित इलेक्ट्रॉन सीधा वापस एस वन में आएगा। एस वन में आता है तो इस प्रक्रिया को हम कहते हैं अविकिरण प्रक्रम, जिसमें इंटरनल कन्वर्जन या आंतरिक स्थानांतरण होता है, जिसमें एस टू से एस वन अर्थात समान उत्तेजित अवस्था में इलेक्ट्रॉन स्थानांतरित होते हैं और इसको हम अविकिरण प्रक्रम कहते हैं।
अविकिरण प्रक्रम में इलेक्ट्रॉन जैसे ही S1 में आया, S1 में उपस्थित यह इलेक्ट्रॉन जिसका चक्रण अभी सेम है, यहाँ देख सकते हैं इसका चक्रण और इसका चक्रण विपरीत है, लेकिन आपस ऊपर से S2 से S1 में आया तो इसके चक्रण में कोई परिवर्तन नहीं हुआ। जैसे ही S1 से हम S0 में आता है तो ये लगभग 10 की पावर माइनस आठ सेकंड में ही S1 में उपस्थित इलेक्ट्रॉन वापस S0 में लौट कर आ जाता है और यहाँ पर जो विकिरण उत्सर्जित होगी उसी को हम फ्लोरोसेंस या विकिरण प्रक्रम या प्रतिदीप्ति कहते हैं। तो जैसे ही विकिरण स्रोत इस पर आपतित हुआ, विकिरण स्रोत से विकिरण आपतित हुई एच न्यू के रूप में, और वही एच न्यू वापस सीधी विकिरण को उत्सर्जित कर देता है और ऐसी स्थिति में पदार्थ चमकता है और इसी को हम कहते हैं फ्लोरोसेंस या प्रतिदीप्ति कहा जाता है। आद्य अवस्था S1 से विकिरण अवशोषण द्वारा इलेक्ट्रॉन का S1 व S2 में S2 उत्तेजन अवस्था में उत्तेजित होता है सबसे पहले, जहां उपस्थित इलेक्ट्रॉन अविकिरण, ऊपर जो इलेक्ट्रॉन गया है वह अविकिरण व विकिरण प्रक्रम द्वारा पुनः अवस्था में लौट आता है। क्योंकि इलेक्ट्रॉन के चक्रण में परिवर्तन नहीं होता है, इसलिए 10 की पावर माइनस आठ सेकेंड में S1 से S0 में इलेक्ट्रॉन का संक्रमण S1 से S0 भिन्न तरंग दैर्ध्य की विकिरण उत्सर्जित करता है। अब ये इंपॉर्टेंट है कि अवशोषित विकिरण की तरंग दैर्ध्य अलग होगी और जब इलेक्ट्रॉन वापस अपने एस टू वन से एस जीरो में लौट कर आता है तो उसकी उत्तेजित विकिरण की तरंग दैर्ध्य भिन्न होती है। हल्का सा अंतर रहता है, बाकी ज़्यादा परिवर्तन नहीं होगा, क्योंकि इस प्रक्रम में टाइम लैग नहीं है, अर्थात अवशोषण और उत्सर्जन के बीच में गैप कम है। तो यहाँ पर तरंग दैर्ध्य की विकिरण उत्सर्जित करता है या भिन्न तरंग दैर्ध्य की विकिरण उत्सर्जित करता है, जिसे प्रतिदीप्ति कहते हैं। उस प्रक्रम को हम इस रूप में चित्र में प्रदर्शित किया था, उसको हम अभिक्रिया के रूप में भी दर्शा सकते हैं कि S1 से विकिरण ऊर्जा एच न्यू अवशोषित करके एच न्यू अवशोषित करके S1 में इलेक्ट्रॉन परिवर्तित स्थानांतरित हुआ है और इसे हम सिंगलेट एक्साइटेड स्टेट वन कहते हैं। या फिर एच न्यू डैश ऊर्जा ज़्यादा अवशोषित करे तो सीधा एस टू में चला जाएगा, जिसको हम द्वितीय उत्तेजन एकक अवस्था कहते हैं। इसके अलावा सेकंड प्रोसेस है कि S2 से वापस लौटते हुए इलेक्ट्रॉन पहले आता है S1 में, इसे हम कहते हैं इंटरनल कन्वर्जन, और यहाँ पर भी विकिरण उत्सर्जित होती है, हल्का सा परिवर्तन होता है, लेकिन यहाँ पर ये अविकिरण प्रक्रम है जो दिखाई नहीं देता है, केवल ऊष्मा के रूप में होता है। लेकिन S1 से ये इंपॉर्टेंट है, S1 से जब इलेक्ट्रॉन वापस S0 में लौट कर आता है या युग्मित हो जाता है, उस समय जो विकिरण उत्सर्जित होगी यही विकिरण प्रतिदीप्ति उत्पन्न करती है। तो यहाँ पर इस प्रक्रिया के अंदर इलेक्ट्रॉन का उत्तेजन होकर के एकक अवस्था में जाना, एकक अवस्थाओं से लौटते हुए एस वन अवस्था तक इंटरनल कन्वर्जन में अविकिरण ऊर्जा उत्सर्जित करना और अंत में अविकिरण ऊर्जा उत्सर्जित करने से इलेक्ट्रॉन एस वन में जो पहुँच चुका है, यह जैसे ही एस जीरो में लौटता है और यहाँ पर प्रतिदीप्ति के रूप में विकिरण उत्सर्जित होती है। तो ये पूरी प्रक्रिया प्रतिदीप्ति को दर्शाती है, जो कि शॉर्ट नोट में आपको यहाँ तक लिखना और उसके साथ में उदाहरण देने अनिवार्य है और उपयोग कुछ लिख लें तो ठीक रहता है। तो यहाँ पर उदाहरण मैं ले रहा हूँ, इसमें से कोई भी दो एग्जाम्पल लिख दें पर्याप्त है, ज़्यादा की आवश्यकता नहीं है। उपयोग में भी दो तीन ले लें काफ़ी है, उससे ज़्यादा की जरूरत नहीं। मैं उदाहरण प्रदर्शित कर रहा हूँ कि ईथर में क्लोरोफिल का विलयन लाल रक्त या ब्लड रेड प्रतिदीप्ति दर्शाता है, तो ये भी प्रतिदीप्ति प्रदर्शित करने का एक एग्जाम्पल है, अर्थात क्लोरोफिल प्रतिदीप्त पदार्थ है। इसी तरह क्विनिन सल्फेट का विलयन दृश्य प्रकाश में नीली प्रतिदीप्ति प्रदर्शित करता है, ये भी इसी का एग्जाम्पल है। इसी तरीके से फ्लोरस्पार तथा यूरेनियम ग्लास नीला तथा हरा प्रकाश प्रतिदीप्त करते हैं, तो फ्लोरस्पार और यूरेनियम ग्लास ये दोनों ही प्रतिदीप्त पदार्थ है। ऐसे ही वर्णक अर्थात डाई स्टफ जैसे इओसिन, फ्लोरोसिन तथा एनिलिन, इसी तरह नेफ्थलीन वो विटामिन ए प्रतिदीप्त पदार्थ कहलाते हैं। तो इनमें से आप कम से कम दो कोई भी एग्जाम्पल लिख दें, ये आपके शॉर्ट नोट की प्रक्रिया को कंप्लीट करता है। और साथ में आपको अंत में शॉर्ट नोट की चूँकि लिमिट कुछ नहीं होती है, शॉर्ट नोट में सारे पदों को शामिल करना अनिवार्य होता है, अर्थात उस हेडिंग से रिलेटेड जो जो पॉइंट्स आपको पता है सारे लिखने पड़ते हैं और इसलिए आपको उपयोग भी साथ में लिखना अनिवार्य है। उपयोग है पहला, परिरक्षित खाद्य जैसे अंडे की पहचान करने में प्रतिदीप्ति का उपयोग होता है कि अंडा ताज़ा है या नहीं है, पहचान करने के लिए हम इसका उपयोग करते हैं। ताज़ा अंडा पराबैंगनी प्रकाश में गुलाबी रंग का दिखाई देता है और अगर खराब है तो ये नीले रंग का दिखाई देगा। इसी तरीके से नंबर दो पे शरीर के आंतरिक भागों के निदान में प्रतिदीप्त द्रव का उपयोग किया जाता है, जैसे प्रतिदीप्त द्रव शरीर की शिराओं में प्रवेश कराकर हृदय वाहिकाओं में रुकावट की पहचान की जाती है। तो प्रतिदीप्त पदार्थ को शरीर की शिराओं के अंदर प्रवेश कराकर ये शिराओं से बहता हुआ द्रव पूरे शरीर में फैल जाता है और वाहिकाओं के अंदर जहाँ भी रुकावट है वहाँ से को हम चित्र के रूप में या एक्सरे के द्वारा या सिटी स्कैन के द्वारा पहचान कर सकते हैं कि इस जगह पर द्रव स्थानांतरित नहीं हो रहा है, अर्थात रुकावट उत्पन्न हो रही है।
प्रतिदीप्ति पदार्थ मिलाकर कांच, रंजक, खिलौने, पेंट आदि को सुंदर भी बनाया जाता है जो रात के अंदर चमकते हैं। तो रात में चमकने वाले खिलौने बनाने के लिए हम प्रतिदीप्त पदार्थों का उपयोग करते हैं। फिर उद्योगों जैसे यहाँ तक कि ये प्रतिदीप्त पदार्थ बना करके आप चाबी के छल्ले का कवर बना सकते हैं, मोबाइल का कवर बना सकते हैं। और अगर आपको मोबाइल रात में ढूंढना है तो आप टॉर्च से अगर रोशनी करेंगे तो वो चमक प्रदर्शित करेगा और आपको पता लग जाएगा फ़ोन यहाँ पर रखा हुआ है। उद्योगों जैसे कपड़ा, कागज़, रंजक, रंग, वार्निश, दवाइयों आदि में प्रतिदीप्त पदार्थ उपयोग में लिए जाते हैं। यातायात संकेत, साइन बोर्ड आदि में वर्ग फर्स्ट ए के धातु लवण विलयनों का भी हम उपयोग करते हैं। ये पहले बता रखा है, बहुत इंपॉर्टेंट है। यातायात संकेत या साइन बोर्ड में वर्ग फर्स्ट ए के धातु लवण विलयनों का हम उपयोग करके प्रतिदीप्ति के रूप में उपयोग में लेते हैं। और वर्ग फर्स्ट ए के धातु कौन कौन से हैं? Lithium, sodium, potassium, rubidium, caesium. इनका लवण हम लेकर के प्रतिदीप्त पदार्थ के रूप में साइन बोर्ड या यातायात संकेत या रिफ्लेक्टर बनाते हैं। प्रतिदीप्त सूचक का उपयोग गुणात्मक विश्लेषण में भी किया जाता है, अर्थात फ्लोरोसेंट इंडिकेटर हम गुणात्मक विश्लेषण के अंदर भी यूज करते हैं और मात्रा ज्ञात करने के लिए हम इसका उपयोग करते हैं। अब टॉपिक का लास्ट पॉइंट आता है जो है या फॉस्फोरेसेंस, बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। और यहाँ पर फॉस्फोरेसेंस वास्तव में त्रिकक एकक त्रिकक उत्तेजन अवस्था अर्थात टी वन से जब इलेक्ट्रॉन लौट करके एस जीरो में आता है तो चूंकि इस प्रक्रम के अंदर इलेक्ट्रॉन का चक्रण परिवर्तित होता है तथा स्थायी अवस्था से इलेक्ट्रॉन लौट के आ रहा है, अतः प्रकाश स्रोत बंद करने के बाद भी कुछ समय तक विकिरण उत्सर्जित होती रहती है। अर्थात टी वन से इलेक्ट्रॉन का एस जीरो में स्थानांतरण होने से विकिरण प्रकाश स्रोत बंद करने के बाद भी उत्सर्जित करता रहता है और ऐसे पदार्थों को हम स्फुरदीप्त पदार्थ कहते हैं। प्रक्रिया देखें, स्फुरदीप्ति परिभाषा, वह प्रक्रिया जिसमें पदार्थ विकिरण की उपस्थिति में विकिरण परावर्तित करता है, लेकिन प्रकाश स्रोत बंद करने के पश्चात भी कुछ देर तक विकिरणों का उत्सर्जन करता रहता है, उसे स्फुरदीप्ति तथा पदार्थ को स्फुरदीप्त पदार्थ कहा जाता है। तो प्रकाश स्रोत बंद करने के बाद प्रकाश को उत्सर्जित करने वाले पदार्थों को स्फुरदीप्त पदार्थ और प्रक्रिया को स्फुरदीप्ति कहते हैं।
इसको हम वापस जेबलोन्स्की चित्र की सहायता से प्रदर्शित करते हैं, लेकिन पहले मैंने S1 और T1 जेबलोन्स्की डायग्राम में अलग-अलग बनाए थे, जबकि यहाँ पर हम इनको एक साथ बना रहे हैं। S1 और T1 यहाँ ऊपर नीचे बना रखा है। पहले हमने S1 इधर लिया था तो T1 को यहाँ उससे नीचे अलग लिखा था। वहाँ पर हमने इस तरीके से प्रक्रम प्रदर्शित किया था, लेकिन यहाँ पर मैं डायरेक्ट ही ISC को प्रदर्शित करता हूँ। तो यहाँ पर हम प्रारंभ करते हैं कि S0 से विकिरण अवशोषित करके इलेक्ट्रॉन कहाँ चला गया, S1 में। तो अगर मैं इसके चक्रण को दर्शाऊं तो पहले क्या था, विपरीत चक्रण। विपरीत चक्रण में से एक इलेक्ट्रॉन उत्तेजित होकर कहाँ चला गया है, एक इलेक्ट्रॉन उत्तेजित होकर के पहले गया S1 में, चक्रण परिवर्तित नहीं हुआ। तो इसके साथ का विपरीत चक्रित electron S1 singlet excited state में गया, चक्रण परिवर्तित नहीं हुआ। लेकिन जैसे ही ISC से होते हुए ये वापस T1 में लौटता है तो इसका चक्रण बदल जाता है <clears throat> और इसे अविकिरण प्रक्रम में ISC कहते हैं, क्योंकि इलेक्ट्रॉन S1 से T1 में आ रहा है, ये ध्यान रखना है। पहले हमने S1 S2 से S1 में लाते हैं तो इसको इंटरनल कन्वर्जन कहा जाता है, और T2 से T1 में लाते हैं तो भी इंटरनल कन्वर्जन कहते हैं। लेकिन यदि भिन्न उत्तेजन अवस्थाओं S1, S और T के मध्य संक्रमण हो रहा है तो इसे हम ISC inter system crossing कहते हैं, अंतर निकाय स्थानांतरण कहते हैं। तो यहाँ पर चक्रण परिवर्तित हो गया है। चक्रण परिवर्तित होने के बाद ये इसकी स्थायी अवस्था है और स्थायी अवस्था होने के कारण आसानी से यह आद्य अवस्था में नहीं लौटता, कुछ देर तक रुका रहता है। ये लगभग एक से लेके दस सेकंड तक रुकता है और उसके बाद वापस आद्य अवस्था में लौट आता है। और इस तरीके से इस प्रक्रम को हमने नाम दिया है फॉस्फोरेसेंस। यहाँ पर जो विकिरण उत्सर्जित होगी यह प्रकाश स्रोत बंद करने के बाद भी कुछ देर तक जारी रहती है और इसलिए इसे हम स्फुरदीप्ति कहते हैं। इंपॉर्टेंट है, ये ध्यान रखना। तो यहाँ पर हम ध्यान रखें एस जीरो, टी वन और एस वन करके संरचना बनानी है। आप चाहें तो टी वन को थोड़ा सा साइड में लेकर के भी यहाँ पर प्रदर्शित कर सकते हैं। और जब हमने प्रतिदीप्ति ली थी तो उसमें हमने एस जीरो, एस वन और एस टू लिखा था, यहाँ पर हमने टी वन और एस वन लिखा है। तो ये थोड़ा सा ध्यान रखना चित्र बनाते समय, तो आपके दोनों चित्र लगभग एक जैसे नहीं होंगे, थोड़ा अंतर रहेगा। वहाँ पर इलेक्ट्रॉन लौटते समय दस की घात माइनस आठ सेकेंड का समय लेता है, जबकि यहाँ पर एक से लेकर दस सेकेंड का समय लेता है। अब हम नेक्स्ट प्रोसेस की बात करें तो विकिरण अवशोषण द्वारा आद्य अवस्था से इलेक्ट्रॉन का S one, S two, S three आदि उत्तेजन अवस्थाओं में उत्तेजित होता है, जहां एस वन से इलेक्ट्रॉन टी वन उत्तेजन अवस्था में स्थानांतरित होने पर चक्रण में परिवर्तन द्वारा आद्य अवस्था के इलेक्ट्रॉन के स्थानांतरण या स्थानांतर चक्रण प्राप्त करता है, जिससे स्थायी अवस्था बनती है। इसमें समानांतर चक्रण युक्त इलेक्ट्रॉन प्राप्त होने के कारण स्थायी अवस्था का निर्माण होता है। तो ये इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर जैसे ही हम S1 से T1 में इलेक्ट्रॉन उपस्थित है तो T1 का इलेक्ट्रॉन S1 में S0 में जब लौटता है तो उस समय समानांतर चक्रित इलेक्ट्रॉन होने के कारण या S1 S0 और T1 में इलेक्ट्रॉन का चक्रण समानांतर होने के कारण स्थायी अवस्था बनती है, इसलिए कुछ देर रुक करके इलेक्ट्रॉन मूल अवस्था में लौटता है। तो एक बार वापस में देख लेता हूँ। विकिरण अवशोषण द्वारा आद्य अवस्था से इलेक्ट्रॉन का S1, S2, S3 आदि उत्तेजन अवस्थाओं में उत्तेजन होता है, जहाँ S1 से अगर S3 में है तो S2 में आएगा पहले, S2 से फिर S1 में आएगा, फिर S1 के बाद ही ये प्रक्रम संपन्न होता है। जहाँ S1 से इलेक्ट्रॉन T1 उत्तेजन अवस्था में स्थानांतरित होने पर चक्रण में परिवर्तन द्वारा आद्य अवस्था के इलेक्ट्रॉन के समानांतर चक्रण प्राप्त करता है, और अगर समानांतर चक्रण है तो स्थायी अवस्था बनती है। स्थायी अवस्था से समानांतर चक्रण का इलेक्ट्रॉन आद्य अवस्था में लौटने लौटने पर चक्रण परिवर्तित करने के कारण अतिरिक्त समय लेता है, अतः स्रोत बंद करने के पश्चात भी विकिरण उत्सर्जन जारी रहता है। तो चूंकि T1 स्थायी अवस्था होने के कारण इलेक्ट्रॉन अधिक समय के बाद आद्य अवस्था में लौटता है, तो T1 से S0 में संक्रमण वर्जित होने के कारण आसानी से संपन्न नहीं होता है, इसलिए धीमी गति से होता है। तो ये प्रक्रम वर्जित अवस्था होने के कारण आद्य अवस्था में इलेक्ट्रॉन लौटने में अधिक समय लगाता है और इसीलिए इसको हम स्फुरदीप्ति या फॉस्फोरेसेंस कहते हैं। इस जबलोन्स्की चित्र की प्रक्रिया को हम अभिक्रिया के रूप में लिख सकते हैं, जिसमें S1 विकिरण अवशोषित करके S0 से इलेक्ट्रॉन युग्मित इलेक्ट्रॉन विकिरण अवशोषित करके उत्तेजित अवस्था S1 में जाता है या अधिक ऊर्जा अवशोषित करके S2 में जाता है। अगर S1 में उपस्थित है तो यह ISC द्वारा T1 में आएगा अविकिरण प्रक्रम के रूप में, लेकिन T1 से जैसे ही S1 में लौटता है तो यह स्फुरदीप्ति उत्पन्न करता है, जिसमें उत्सर्जित विकिरण की ऊर्जा एच न्यू ट्रिपल डैश के रूप में लिखी है, जो कि एच न्यू और एच डैश से भिन्न है, अर्थात इनकी आवृत्ति और ऊर्जा या कह सकते हैं तरंग दैर्ध्य का मान परिवर्तित होता है, अर्थात भिन्न तरंग दैर्ध्य की स्फुरदीप्ति और भिन्न तरंग दैर्ध्य की प्रतिदीप्ति यहाँ प्रदर्शित होती है। नेक्स्ट हम इनके उदाहरण और उपयोग भी टिप्पणी में लिखने हैं। तो उदाहरण आप देखें, कैल्शियम, बेरियम तथा स्ट्रोंशियम के लवण स्फुरदीप्ति प्रदर्शित करते हैं। सेकंड, अशुद्ध क्षार धातु सल्फाइड स्फुरदीप्ति प्रदर्शित करते हैं। अगर क्षार धातु के सल्फाइड है तो अशुद्ध अवस्था में ये स्फुरदीप्ति प्रदर्शित करते हैं। इसी तरीके से बोरिक अम्ल व धातु आयन का मन का ग्लॉसी बीड, ग्लासी बीड स्फुरदीप्ति प्रदर्शित करते हैं। तो मन का परीक्षण जो कि हम मणका, मन का लिखा है, बाकी मणका होता है, मणका माला के मोती को मणका बोलते हैं। तो मणके की तरह एक चमकीली संरचना बनती है और इसीलिए ये मणका स्फुरदीप्ति भी प्रदर्शित करता है। इसी तरह रूबी, पन्ना आदि खनिज भी स्फुरदीप्त प्रदर्शित होते हैं और इसीलिए इनका उपयोग गहनों के अंदर किया जाता है। लास्ट में उपयोग ले रहे हैं। फॉस्फोरीमीट्री की सहायता से तंबाकू में उपस्थित निकोटीन जो कि एल्केलॉइड है का निर्धारण हम करते हैं। तो फॉस्फोरीमीट्री की सहायता से हम पदार्थों की उपस्थिति ज्ञात करते हैं। घड़ियों के डायल या इलेक्ट्रॉनिक स्विच को स्फुरदीप्त बनाने के लिए क्षार धातु क्लोराइड का उपयोग या क्षारीय मृदा धातु व भारी धातु सल्फाइड मिलाकर पेंट बनाया जाता है, जो कि घड़ियों के डायल में नंबर लिखने के लिए या डॉट बनाने के लिए प्रयुक्त करते हैं। और चूँकि ये डॉट स्फुरदीप्त हैं, इसलिए कुछ देर तक लाइट बंद होने के बाद भी आपके डायल के अंदर के स्विच नज़र आते हैं या अंक नज़र आते हैं। तो इस तरीके से स्फुरदीप्ति और प्रतिदीप्ति, उनके उपयोग और उनके उदाहरण इम्पोर्टेंट है। शॉर्ट नोट में कितना मैटर लिखना है वो ही प्रक्रिया हम यहाँ पर प्रदर्शित कर रहे, कर दी है। तो इसके साथ ही यूनिट फोर कंप्लीट हो जाता है। अब अंतिम यूनिट बचता है जो कि छोटा है, ज़्यादा बड़ा नहीं है और जल्दी ही कंप्लीट हो जाएगा। तो इसको एक बार आप देख लें, नोट्स बना लें और परीक्षा अनिवार्य होगी, इसलिए प्रिपेयर रहें। Thank you so much.